नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life। आज के वीडियो में हम बात करेंगे अमिताभ बच्चन और मुलायम सिंह यादव की। अभी आप ये सोच रहे होंगे कि राजनीति सियासत से बॉलीवुड इंडस्ट्री के शहंशाह तक का क्या कनेक्शन है। ये बात तो आप सभी जानते हैं कि जया बच्चन, जो कि अमिताभ बच्चन की वाइफ एक्टर जया बच्चन जो है मुलायम सिंह यादव की पार्टी यानी सपा पार्टी में जो है रह चुकी है, उस पार्टी से जो है वो चुनाव लड़ चुके हैं, खड़ी हो चुकी हैं और इसी के साथ उनका कनेक्शन उनके साथ है। लेकिन इससे पहले एक पुराना कनेक्शन जो है वो मुलायम सिंह यादव और अमिताभ बच्चन का बना हुआ है, लेकिन वो कनेक्शन अभी का नहीं है, वो बहुत पुराना कनेक्शन है। जी हाँ, जहां अमिताभ बच्चन के घर मुलायम सिंह यादव पहुंच चुके थे और वहां जाकर जिस तरह से हर किसी की जो आंखें हैं वो शॉक्ड हो गई थी कि आखिर मुलायम सिंह यादव अमिताभ बच्चन के घर क्यों पहुंचे। आपको बता दें, उस वक्त उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे मुलायम सिंह यादव, उस वक्त वो अचानक से अमिताभ बच्चन के घर पहुंचे। दरअसल बात ये थी कि अमिताभ बच्चन के जो पिताजी थे कवि हरिराज हरिवंश राय बच्चन जो थे आ, उनके लिए आ, वो वहां पर पहुंचे थे। उस वक्त उनको यश भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिसके लिए उनको बधाई देने के लिए वो वहां पहुंचे थे। लेकिन उस वक्त साथ ही उनकी तबीयत भी बहुत ज्यादा खराब थी। उस वक्त की ये बात है जब मुलायम सिंह यादव अचानक से अमिताभ बच्चन के घर पहुंचे, तो इससे ये पता चला कि एक खास बॉन्डिंग कहीं ना कहीं मुलायम सिंह यादव और अमिताभ बच्चन की फैमिली का है। और इस बीच देखा भी गया कि जया बच्चन भी समाजवादी पार्टी से जुड़ी हुई है, तो एक ये बहुत बड़ी आ, कहीं ना कहीं वजह है जिसकी वजह से आ, जो जया बच्चन है वो समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ी हुई है। लेकिन इसी बीच कई ऐसी शादी अगर कुछ फंक्शंस रहा है बच्चन परिवार की तरफ से, तो मुलायम सिंह यादव वहां शामिल होते हुए दिखाई दिए हैं। इसका यही मतलब है कि यादव परिवार और अमिताभ बच्चन के परिवार का एक खास कनेक्शन जो है वो दिखाई देता है। कई बार आपने देखा भी होगा कि किस तरह से डिम्पल यादव और जया बच्चन की एक, एक प्यारी सी फोटोज भी साथ में दिखाई देती है अपने जो है पार्टी के समय जब राजनीति में दोनों खड़ी होती है, तो उसमें ये दिखाई देता है कि क्या इनका कोई जो है घरेलू कनेक्शन भी है। तो हाँ, एक घरेलू कनेक्शन जो है वो मुलायम सिंह यादव की वजह से ही है। जहां अमिताभ बच्चन और मुलायम सिंह यादव के भी आप साथ में फोटो देख सकते हैं। अमिताभ बच्चन की बहुत साल पहले की तस्वीर है, वहीं मुलायम सिंह यादव भी बहुत यंग आपको दिखाई देंगे और दोनों की तस्वीर से पता लग रहा है कि जिस वक्त से इनकी बॉन्डिंग है अब तक वो क्या रही होगी। और अचानक से जाना एक यही चीजें दिखाई देती है कि अचानक से वो जिस तरह से अमिताभ बच्चन के घर पहुंचे तो आखिर बात क्या थी। और ये एक बड़ी वजह थी अमिताभ बच्चन के पिताजी की, जो एक पॉपुलर कवि थे, जिनके लिए वो वहां पहुंचे, उनको बधाई देने के लिए वहां पहुंचे। तो एक छोटे सी चीज के लिए जिस तरह एक मुख्यमंत्री चले जाते हैं किसी अभिनेता के घर, तो उससे यही लगता है कि खास बॉन्डिंग वो लोग शेयर करते हैं। लगातार ऐसे अपडेट्स आप तक पहुंचाते रहेंगे, उसके लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए next9life।